नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर हम बात करेंगे volume analysis करने की कोशिश करेंगे। volume Kya hota hai, किसी भी शेयर के जो अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड या उसकी जो उतार चढ़ाव होती है उसके अंदर volume कित-, का कितना महत्वपूर्ण योगदान है और volume का गिरना व बढ़ना, उसके साथ में शेयर की कीमत के साथ इसका क्या सं-, संपर्क है, वो पूरा इस वीडियो के अंदर हम बताएंगे। तो दोस्तों, अ, अगर आपने अभी तक हमारे TELEGRAM CHANNEL है उसको ज्वाइन नहीं किया है तो उसके हम स्विंग इंट्राडे कुछ लॉन्ग टर्म के कुछ जो चार्ट हमें अच्छे लगते हैं उसके बारे में, अ, पोस्ट डालते रहते हैं। अगर आपको ज्वाइन होना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है TELEGRAM CHANNEL का, वहां जाके आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और अगर आपको हमारे वीडियो देखने हैं तो सी-, जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है उसे प्रेस कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि जितने भी हमारे नई वीडियो उसकी जानकारी आपको मिलती रहे। तो नॉर्मली दोस्तों, अगर आपने चार्ट के अंदर देखा होगा कि जो चार्ट के बिल्कुल बॉटम में कुछ ग्रीन लाइन कुछ रेड लाइन्स होती है, ठीक है, ये जो लाइन होती है ये volume को प्रदर्शित करती है कि किसी भी जो समय अवधि की, चाहे उसे आप एक वीकली अवधि समझें, एक, अ, दिन की समझें, 5 मिनट 15 मिनट 1 घंटे, उसके दौरान में टोटल stock के अंदर कितनी खरीदी या बिकवाली हुई है उसको ये volume द्वारा प्रदर्शित किया जाता है कि इस समय अवधि के अंदर कितने शेयरों की ट्रेडिंग हुई है। ठीक है, चार्ट पे देखते हैं इसको हम। तो दोस्तों हमारे पास में बैंक निफ्टी अक्टूबर सीरीज का चार्ट है हमारे पास में, ठीक है, और समय अवधि हमने ली है 5 मिनट। ठीक, तो ये जो कैंडल बन रही है हमारी, ये तो stock के भाव की कैंडल बन रही है और बिल्कुल जो चार्ट के बॉटम में आपको ये वाली जितने भी ये वाली यहाँ से लेके ये कैंडल जो आपको दिखाई दे रही है, इन्हों को हम volume बोलते हैं, ठीक है, या आप volume कैंडल कह सकते हो, ठीक है। और इस 5 मिनट के अवधि के दौरान कितने लोगों ने खरीदी बिकवाली हुई है उसको ये volume प्रदर्शित करती है। अगर कल की देखें, ये 5 मिनट की जो हमारी पहली कैंडल थी, इस पहली कैंडल के अंदर volume देखें कि बहुत ही जबरदस्त इसके अंदर volume थे। ठीक है, एक बात और दोस्तों, जब किसी भी शेयर के अंदर जिस समय में अगर खरीदारी होगी तो volume की जो कैंडल होगी वो ग्रीन कलर की होगी। ठीक है, अगर किसी समय अवधि में उस 5 मिनट के अंदर, जैसे इस समय मैं इस चार्ट में 5 मिनट की बात कर रहा हूँ, ठीक है, अगर डेली में होगा तो हम डेली काउंट करेंगे। ठीक, इस 5 मिनट के अंदर बिकवाली हुई है या खरीदारी हुई है वो volume द्वारा प्रदर्शित की जाती है। जैसे यहाँ पे देखेंगे ये रेड कैंडल बनी है, तो ठीक है, यहाँ पे ये समझें कि यहाँ पे बिकवाली का दबाव ज्यादा था, लोगों ने माल बेचा है। ठीक, तो अगर माल बेचा है, बिकवाली हो रही है, तो हमारी जो volume की कैंडल है वो रेड कैंडल बनेगी। अगर खरीदारी हो रही है तो जो volume की कैंडल होगी हमारी वो ग्रीन कैंडल बनेगी। सिंपल सा है, आपको ये, अ, अच्छी तरह से समझ लें कि ग्रीन कैंडल रेड कैंडल बनती है, volume की खरीदारी का क्या मतलब होता है, बिकवाली का क्या मतलब होता है और कैसी कैंडल बनती है। तो दोस्तों शेयर बाजार के जो एक दिन की अवधि होती है तो पूरे एक ट्रेडिंग डे या जितने मिनट का हम चार्ट देख रहे हैं उसके अंदर जो खरीदी या बिकवाली होती है उसको हम volume के आधार पे डिसाइड करते हैं कि आज के दिन या इस समय अवधि के दौरान कितनी ट्रेडिंग हुई है, वो volume के आधार पे होता है। अब दोस्तों volume को हम काउंट कैसे करेंगे? जैसे यहाँ पे देखें, एक हमारा ये बायर बैठा है, एक हमारा ये सेलर बैठा है, ठीक है। यहाँ पे ये पाँच शेयर खरीदना चाहता है, यहाँ पे ये पाँच शेयर बेचना चाहता है, ठीक। अगर इन दोनों का सौदा हो जाता है तो पाँच प्लस पाँच होते हैं दस, ठीक है। तो ये दस हो गया। आप इसको दस volume नहीं गिनेंगे, ठीक है। आप ये ना समझे कि पाँच इसने बेचे, पाँच इसने खरीदे तो ये दस volume हो गए, ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। भाई सौदा कंप्लीट होने के लिए एक बायर एक सेलर होना आवश्यक है, ठीक है। उसी तरह से पाँच तो इसने खरीदे और पाँच इसने बेचे, तो टोटल जो हमारी volume काउंट होगी वो हमारी पाँच volume काउंट होगी, ठीक, दस volume काउंट नहीं होगी, ठीक है, पाँच volume काउंट होगी। एक बार और देख, एक बार और समझे दोस्तों, ये हमारा एक बायर है, ये सौ शेयर लेना चाहता है, ये हमारा सेलर है, ये सौ शेयर बेचना चाहता है, ठीक है। जब इन दोनों का सौदा कंप्लीट हो जाएगा तो ये हमारी volume सौ काउंट होगी, ठीक है, ना कि दो सौ काउंट होगी। ये हमारी volume क्या हो गया इसमें, आ क्यों नहीं रहा, चलो ठीक है, ये हमारी volume सौ काउंट होगी, ठीक है दोस्तों। अब volume का गिरना व बढ़ना शेयर के साथ कैसा है उसको हम एक चार्ट के माध्यम से समझते हैं। तो दोस्तों एक चार्ट बना लिया है, इस चार्ट की मदद से हम समझेंगे volume को, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले देखें, ये हमारा यहाँ पे हमारी price है, भाव है, इस, कुछ ज्यादा बड़ा हो गया ना, इसको कर दें हम थोड़ा छोटा, ये ठीक रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा भाव है, stock का भाव, ठीक है। यहाँ पे हमारी volume है, ठीक, और यहाँ पे रिजल्ट है कि volume प्लस भाव का गिरना बढ़ना का क्या रिजल्ट है, ठीक। अगर हम देखें, अगर हमारा price बढ़ रहा है, ग्रीन अगर देखें ग्रीन एरो है हमारी ऊपर की तरफ है, मतलब हमारा price बढ़ रहा है, ठीक है। अगर हमारा price बढ़ रहा है, हमारी volume भी बढ़ रही है, तो ये stock के लिए अच्छा समझा जाता है। अगर दोस्तों आप लिखना चाहते हैं ना तो इसको आप अपने एक नोट बना सकते हैं इस चीज का, ठीक है, या आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, ये आपके बहुत काम आएगा। और वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर दोस्तों stock का भाव गिर रहा है, साथ में volume बढ़ रहा है, तो ये शेयर के लिए बहुत ही बुरा माना जाता है, हमारी stock की कीमत और नीचे जाएगी, ठीक है, ये stock के लिए बैड माना जाता है। अगर हमारा stock का भाव गिर रहा है और साथ में volume भी गिर रही है तो ये अच्छा माना जाता है कि अब गिरावट थमने वाली है और रिवर्सल के संकेत आने वाले हैं, ठीक है। अगर stock का भाव गिर रहा है, volume भी गिर रही है, तो ये संकेत अच्छा माना जाता है कि अब हो सकता है कि जो गिरावट है वो थमने वाली है और यहाँ से एक रिवर्सल के संकेत आने वाले हैं। अगर दोस्तों हमारा price बढ़ रहा है और अगर हमारी volume गिर रही है तो ये stock के लिए बहुत ही खराब माना जाता है। इसका मतलब ये है कि जो हमारा अप ट्रेंड है, stock बढ़ रहा है, इसमें रुकावट आने वाली है, ये हमारा अप ट्रेंड खत्म होने वाला है और यहाँ से गिरावट का दौर चालू हो सकता है। तो ये हमारा एक volume analysis था जिसको मैंने चार्ट के ऊपर आपको अच्छी तरह से समझा दिया है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट बना लीजिए, आपके बहुत अच्छी तरह से काम आएगा। एक बार फिर से दोस्तों सुन लें, अगर हमारे stock का भाव बढ़ रहा है, साथ में volume बढ़ रही है, तो ये stock के लिए अच्छा माना जाता है। अगर stock का भाव गिर रहा है, साथ में volume बढ़ रही है, तो ये stock के लिए बहुत ही खराब माना जाता है। अगर stock का भाव गिर रहा है, साथ में volume गिर रही है, तो ये अच्छा संकेत है कि गिरावट थमने वाली है, रिवर्सल के संकेत आने वाले हैं। अगर volume बढ़ रही है, सॉरी, अगर भाव बढ़ रहा है और volume गिर रही है, तो इसका मतलब कि अब ट्रेंड खत्म, ये stock, ये बैड बहुत ही खराब समझा जाता है, क्योंकि अब यहाँ से ट्रेंड रिवर्सल के संकेत होने वाले हैं। तो दोस्तों ये चार्ट बनाया, इसकी मदद से आपको volume analysis अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। दोस्तों किसी भी शेयर में volume का एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है, ठीक है। अगर अप ट्रेंड है, उसके अंदर volume आ रही है तो stock और तेजी से ऊपर जाता है। अगर volume नहीं है, या कभी-कभी आप देखते हैं कि किसी भी शेयर के अंदर volume लगभग खत्म हो जाते हैं, सूख जाते हैं, क्योंकि वहां पे बायर होते ही नहीं है, ठीक है, सेलर नहीं होते। और दोस्तों ये आपके लिए टिप्स है, एक टिप्स समझिए इसके अंदर कि आपको नॉर्मली ऐसे स्टॉकों के अंदर खरीदारी बिकवाली करनी चाहिए जिसके अंदर volume हो, ठीक-ठाक volume हो। अगर आप कुछ ऐसे शेयर खरीद कर रख लेंगे जिनके अंदर volume बिल्कुल ही नहीं है, ठीक है, तो आपको जब अगर खरीद तो लिया आपने, तो आपको बिकवाली करने में, अगर आपको stock बेचने हैं तो आपको बहुत प्रॉब्लम होगी, क्योंकि इसके अंदर volume नहीं है, कोई खरीदार ही नहीं है। ऐसे अगर आप बेच खरीदना चाहते हैं तो कोई सेलर अवेलेबल नहीं होगा। इसलिए अगर आपको ट्रेडिंग करनी है या आपको लॉन्ग टर्म के लिए भी निवेश करना है तो कम से कम ऐसे शेयरों के अंदर निवेश करें जिसके अंदर volume थोड़े बहुत कामकाज होता हो, ठीक है, या ट्रेडिंग उसके अंदर वो थोड़े बहुत volume होने चाहिए। बिल्कुल volume नहीं होगा तो बहुत दिक्कत आएगी stock को बेचने में। तो इसको आप टिप समझिए कि कम से कम ऐसे शेयरों के अंदर निवेश करिए जिसके अंदर volume ठीक ठाक होते हो, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि volume analysis जो हमने आपको बताया, चार्ट में समझाया, एक चार्ट बना के समझाया और जो stock का निफ्टी का चार्ट था वहां पे भी समझाया। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स जरूर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।